सब्सक्राइब कीजिए हमारे टुटोरियल पॉइंट यूटूब चैनल को और इस बेल आइकन को प्रेस करके पाईए वेब डेवलोप्मेंट, वेब डिजाइनिंग टेक वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हाई गाईज, वेरी गुट इवनिंग टॉलोफ यूट, आयाम अजय कुमार सुनीजयन गाईज, वेलकम टू माई चैनल, टुटोरियल पॉइंटू के सिक्स्टीन, तो कॉंटिनु करते हैं अपने कोडिनेटर टुटोरियल के साथ जो आज का वीडियो रहेगा थर्ड, जिस बनाते हैं तो आप अगर आप index.php अपनी पूरी directory structure में जितनी भी PHP फाइल हो इसमें आप index.php लिखते हैं यह बनाते हैं यह बनाते हैं तो यह बात तो में क्लियर है, अब मैं बात करतों कोडिनेटर के हिसाब से, तो गईस कोडिनेटर फ्रीमवर्क के बारे मैं एकल बता वीडियोस आपको देते रहेंगे, तो यह पीज एक ऐसा पीज गाइस, जैसी आप URL हिट करवाएंगे तो यह पीज कोल होता है, देखिए मैं दिखाता हूँ, अगर मैं कुछ नहीं लिखा, खाली मेरे प्रोजेक्ट का नाम है यह पर इसने कॉन सा पीज सबसे बले कॉल कि अब देखिए, कोडिक निटर कर से काम करता है, अगर मैं यह लिखूँगा न, about.php, अगर मैं about.php लिखता हूँ, यह मैं कुछ और लिखता हूँ, contact.php, यह जितने भी मैं request कर रहा हूँ, contact.php, about.php, यह मैं कुछ और भी request कर रहा हूँ, यह सारे के सारे पास होंगे, index. .php, मतलब यहाँ पर एक ही page रहता है, जोगी है, index.php, whatever the request is coming from the user side, it might be about.php, contact.php, वो index.php से ही आपकी request होके जाएगी, चाहँ वो controller के पास जा रही है, यह कहीं भी जा रही है, तो मैंना कहने का मतलब यह है, यहाँ पर खाली एक ही file होगी, जो है index.php, आप about.php की request करे यहाँ कुछ भी request करें, आपको index.php से पास होके ही जाएगी, तो यहाँ पर एक ही page है index.php, but अब contact.php की बात करें, about.php की बात करें, यहाँ पर नहीं होते हैं, यहाँ पर क्या होता है, controller होता है, और उस controller के अंदर बहुत सारे functions होते हैं, अब controller क्या है, function क्या है, बताता है, कैसे काम करता है, तो दिखें, मैं controller की बात करता हूँ, यहाँ पर एक by default controller है, welcome.php, ठीक है, चलते है, view के अंदर, model तो हमने बनानी रखा, तो model की बात नहीं करता है, मैं आज, खाली view की बात करता हूँ, एक controller दे रहे है, welcome.php, और view में दे रखा है, welcome.php, चले हो, ठीक इसको source code दिखा देगी, तो यह कुछ source code देख रहे हैं आप, यह view का है, जो user को दिख रहा है, तो यह कहां define होगा, यह view के अंदर define होगा, मतलब view में define होने का मतलब यह है, कि यहाँ पे view के अंदर, view folder के अंदर पेज है, welcome.message.php, अगर मैं इस क्लिक करता हूँ, इस पे, आपके controller का नाम के है, welcome, और अगर आपको याद होगा, अगर आपके मेरे previous video देखा होगा, तो मैंने एक बात की थी आपसे, मैं लेके चलता हूँ, आपको, एप्लिकेशन को फोड़ा क्लोस करते, system में चलते हैं, यहाँ पे एक file होगी, root.php, एक मिनिट, इसको यहाँ बन क होगा है, क्योंकि मार आपस controller एक है, welcome.php, वो ही हमने यहाँ पर पास कर रखा है, यह तो welcome है, आप जो भी controller बनाएंगे, आपके बास, मालीजी, 20 controller है, या 100 controller है, उन में से आप चाहते हो कि by default यह कोल हो, उस controller का नाम आप यह देदीचिए, मतब यहाँ पे देदीचिए, तो अब ध्यान रखिएगा, जो आप जिस नाम से आपका फाइल का नाम है, वो ही controller का नाम दीजिएगा, ताकि आपको क्लियर रहे, तो welcome समझ आगे, welcome.php, और root.php में आपने by default कौन सा controller कोल कर रखा है, welcoming call कर रखा है, अब एक controller के अंदर बहुत सारे functions हो सकते हैं, इस बात को For example, controller का मतलब क्या है, बात करेंगे, इसके बार में अग वीडियो जुरूर दूँगा, बट फिर भी, अगर एक shopping website है हमारे पास, उसमें shopping cart होता है, बहुत सारे modules होते है, हर एक module को आप controller के बात करो, तो आपने cart controller बना लिया, cart controller के बार बहुत सारे functions होंगे, cart को update करेगा, cart एक बार अच्छे से, हमारे पास समझ आगे, अगर मैं slash लिखू यहाँ पे, हमारे controller का नाम के है welcome, और function का नाम के है index, देखे, यह पूरा form यहाँ से copy करते है, मतलब इस line को copy करते है, और लेके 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 यहाँ पे, देखे, यह तो आपका basic URL हो गया, जो है, जो आपका URL जैसे www.facebook.com, ऐसा ही आपको URL होगा, और यह आपके project का नाम हो गया, मतलब, अब यह आप देखे हो index.ph की तो call होता ही है, यह क्या चीज है, यह मैं आपको दिखा रहा हूँ, coding data के अंदर कैसे calling होती है, आपके pages की, पहले आता है controller का नाम, और फिर आता है method का नाम, जो के index मैं अपको और अचे संजाता हूँ, मैंने call किया, ठीक है, मैं इसी controller के अंदर एक function और बनाता हूँ, public function demo, और यहां देदेए echo, hello, message देदेए कुछ, that's it, hello my first page, ठीक है, चली ठीक है, controller कोन से welcome, जिसमें दो method है, index और demo, index तो हमने call कर लिया, और उसमें क्या मिल रहा है, हमें कुछ दिख रहा है, यह अच्छा खासा design दिख रहा है, अब यहां से मैं index रठाता हूँ, लिखता हूँ, demo, तो क्या आ गया, hello my first page, गास देख रहे हो आप, कैसे हो रहा है यह form, कैसे काम करता है, controller slash function name, तो जो आप यह देख रहे हूँ, जो मैं दिखाने ही कोशिश कर रहा हूँ, जो यह दिख रहा है, यह design कैसे call हो रहा है, index function के अंदर एक यह line लिखी हूई है, जिसकी help से यह view आपका call हो रहा है, और जो यह line लिखी हूई है, इसमें क्या लिखा है, अगर मैं व्यूमे लेके चलूँ आपको, तो व्यूमे क्या है, व्यूमे क्या है, वही पास कर रहा है, तो मैं ज्यादा इसके रहें बात नहीं करता है, यह next video बताऊँगा आपको, यह पूरी line का मतलब, जब मैं बताऊँगा आपको controller क्या होता है, तब आपको आपने index.php, आप बिल्कुल हटा सकते हो, एक हमारे पास फाइल होती है, स्ट-dox, पस्ट-dox, स्ट-access.php, एक फाइल होती है, जिसके अंदर हम URL को, और URL की खोर्मेटिंग कर सकते हैं, URL को छोटा कर सकते हैं, बहुत बार देखा होगा तो आपने .php लिखाने आता, आप .htaccess file हमारे पास होती है उसकी help से हम कर पाएंगे दिखाऊंगा मैं कि यॉर्ल को कैसे हम रिराइट करते हैं दुबारा से लिखते हैं शोट करते हैं उसके बात करेंगे but the main thing is very important कि first is controller name second is demo demo is a function name यहां कोई function का नाम हो सकता है बड़ controller name भी change होगा अभी welcome है कल को कोई और controller का नाम आएका और जो अंदर methods होंगे वो methods आएंगे so guys यह था पुछ how its work I think how its work का आपको अच्छा मतलब समझ आया होगा और अगर अच्छा समझ मतलब आया है मुझे कुछ नीचिया आपसे बस चैनल को subscribe किजिए red button को press किजिए और bell icon को जुरूर प्रेस किजिएगा ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो मेरे सबसे पहले मिल सकें so guys अभी इतना ही if you like this video please subscribe my channel for more videos next video मैं बात करूंगा controller के बारे में controller क्या है और कैसे काम करता है और जो अब यह जो आप design देख रहे है यह जो design आपको दिख रहा है यह आपको अपना form बनाना हो यह कुछ भी करना हो normal estimate जो लिखते हैं यह design कैसे call हो हो रहा है और इस line का क्या मतलब है जैसी मैं index function call करता हूं तो यह design दिख जाता है और वो design खाली इस line की help से दिख रहा है तो क्या मतलब आपको बात करेंगे So guys thank you watching this video and if you like this video please subscribe my channel for more videos thank you and have a good day thank you हुआ झाल करेंगे तो चिसव़wn कि अ कि रचान